नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल लॉगिन में दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जामुन खाने से होने वाले बेमिसाल फायदों के बारे में दोस्तों आप इस छोटी सी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि यह वीडियो आपके जीवन में कापी उपयोगी साबित हो सकता है और साथ ही आप हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करके घंटी के निसान को जरूर दबा देना क्योंकि मैं आपके लिए नए नए वीडियो लाता रहता हूँ दोस्तों जामुन एक मोसमी फल है खाने में स्वादिष्ट होने के साथ ही इसके कई ओस्दिय गुण भी होते हैं जामुन अमलिय फल होता है पर यह स्वाद में मीठा होता है जामुन में भरपूर मातरा में गुलकोज और फ्रुक्टोज पाया जाता है जामुन में लगबग वे सभी जरूरी लवन पाय जाते हैं जिनकी सरीर को आविशक्ता होती है दोस्तों अब बात करते हैं जामुन से होने वाले बेमिसाल फाइदों के बारे में दोस्तों जामुन में विटामीन C और आईरन बरपूर मात्रा में पाया जाता है जिसकी वज़े से जामुन खाने से हिमोगलोबीन बढ़ता है सरीर में हिमोगलोबीन बढ़ने से रक्त सरीर के विबिन हिस्सों में अधिक ओक्सिजन का अफलो होता है जिसकी वज़े से हमारा स्वास्ते ठीक रहता है जामुन में पाए जाने वाला आईरन रक्त को सुद्ध करने का काम करता है जी हाँ दोस्तों जामुन हमारे खून को सुद्ध कर देता है दोस्तों जामुन पोटेसियम से बरपूर होने के कारण रिधे को स्वस्थ रखने में बहुत साइक होता है 100 गराम जामून में लगवक 55 मिली गराम पोटेसियम पाय जाता है जो उच्छ रक्त चाप श्ट्रोक सहीत कई तरह के रिधे रोगों से सरीर का बचाव करता है दोस्तों जामून मसूडों एवं दातों के लिए भी बहुत फायदेमंद माना जाता है जामून की पत्यों में एंटी बेक्टेरियल गुण पाय जाता है जो मसूडों से खून निकलने से बचाने में मदद करता है जामून की पत्यों को सुखा कर और इसका पावडर तेयार करके दातों को साप करने के लिए इस्तमाल किया जा सकता है ये संकर्मन और मसूडों से खून निकलने को रोकता है दोस्तो जामून डाइबिटीज के लक्षणों अधिक पेसाब और भूक को कम करने में मदद करता है ये गलाइसी मेक इंडेक्स को कम करता है और बलड सुगर को सामानने बनाये रखता है जामून की पतियां चाल और बीज डाइबिटीज के इलाज में परियोग किये जाते हैं यह इंसुलीन के इस तरको बढ़ाने में मदद करता है इसलिए जामून के सीजन में इसके फल का सेवन डाइबिटीज के रोगों को बहुत ज्यादा मात्रा में करना चाहिए दोस्तों गूर्दे की समस्या को दूर करने में भी जामून का उप्योग किया जाता है अगर आपके गूर्दे में किशी तरह की दिक्कत है तो जामून के बीज का पाउडर तेयार करके और इसे दही में मिलाकर खाने से किड़नी के इस्टोन सहीते किड़नी की अन्य दिक्कतें भी दूर हो जाती है दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद फ्रेंड्स